दोस्तों, अभी तक अगर आपने Mammal Bonsai चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये घंटी का बटन दबाएं ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूं आपको मैसेज मिल जाए।
नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका Mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, मेरे पास काफ़ी बार क्वेरी आ गई कि मैं अपने प्लांटों की update आपको दिखाऊं, तो चलिए आज मैं आपको update दिखाऊंगा। Because मैंने आपको बताया था कि मैं कुछ जगह यहाँ पे ठीक कर रहा हूँ, जो ग्रोइंग एरिया है उसको मैं साफ़ कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे काफ़ी प्लांट्स हो गए थे, इसकी वजह से जो प्लांट्स है वो हमारे दिख नहीं पाते थे। देखिए यहाँ पे दो बड़े गमले रखे हुए थे, वो मैंने यहाँ से उठा के दूसरी जगह रख दी है, जो कि मैं आपको अभी दिखाऊंगा। और कुछ प्लांट्स यहाँ रखे हुए थे, उसकी update दिखाने में काफ़ी प्रॉब्लम होती थी क्योंकि आसपास काफ़ी प्लांट्स हैं। और कुछ प्लांट्स यहाँ पे थे वो भी मैंने उठा दिए। एक ये फाइकस का है, ये भी हम बाद में उठा के साइड में रख देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये हमारा चांदनी का है जिस पे हमने वायरिंग की थी। इसकी ग्रोथ कुछ खास नहीं हो रही है, लेकिन अब मैं सभी प्लांटों को अलग अलग कर दिया है, तो इसको थोड़ा अच्छे से मैं इसको फीड करूँगा ताकि इसकी ग्रोथ अच्छे से हो पाए। ये मेरा आम का ट्री है जो हमने पोट में लगाया था, देखिए ये भी अच्छे से ग्रो कर रहा है। ये वो कनेर के, पीली कनेर के ट्री है जो हमें बीज से लगाए थे, काफ़ी बड़े हुए हैं, इनको भी अभी अलग अलग करना है। ये मेरा पाम ट्री है। ये हमारा कैजुरिन है जो हमने एयर लेयरिंग से तैयार किया था। इसके सभी पत्ते गिर गए हैं, लेकिन इसने दोबारा से ग्रोथ स्टार्ट कर दी है। ये देखिए न्यू ग्रोथ इसने स्टार्ट कर दी है। दोस्तों इसके पीछे यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो पीपल का जो ट्री है जो हमने पत्थर पे लगा रखा है वो है, देखिए ये हमने पत्थर पे लगा रखा है ताकि ये पत्थर को अच्छे से जकड़ ले। बाद में मैं इसको यहाँ से निकाल के एक अच्छी bonsai ट्रे में शिफ्ट कर दूंगा। दोस्तों ये जेड है जो हमने इस पोट में शिफ्ट किया था। ये कुछ जेड की कटिंग है जो हमने कटिंग लगाई थी, अब अच्छे से ग्रो कर रही है। एक ये देखिए, और ये मैंने जो अभी रिसेंटली लगाया था ये वो है। देखिए हमने इसके नीचे जो छोटी छोटी कटिंग्स लगाई थी वो सभी कटिंग्स लग गई है। हमने 2 या 3 पत्तियों वाली कटिंग लगाई थी, लेकिन वो सभी अच्छे से ग्रो कर रही है। और जो मेन ट्री है इसका देखिए वो भी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। दोस्तों ये कैजुरिना है जो कटिंग से ग्रो किए थे हमने। एक ये है, इनके लीव्स जो नीचे के वो सारे ड्राई हो चुके हैं क्योंकि यहाँ पे काफ़ी घास खड़ी हुई थी जो कि मैंने अब साफ कर दी है। ये हमारा लेमन ट्री है जिसपे हमने सल्फर यूज़ किया था। दोस्तों ये तुलसा का plant है जो मैंने कटिंग से ग्रो किया था। देखिए मेरे पास एक क्वेरी आई थी कि तुलसी कटिंग से ग्रो हो सकती है क्या, तो देखिए ये मैंने कटिंग से ग्रो की थी। यहाँ से लेकर ये जो हिस्सा है इसका, ये कटिंग थी, ये ऊपर का हिस्सा इसका कटिंग का ड्राई होगा, लेकिन यहाँ से नए जो बर्ड्स निकले थे ये ग्रो हो गई और देखिए काफ़ी बड़ी हो गई है ये। जस्ट मैंने ट्राई किया था कि कटिंग से ग्रो होती है नहीं, तो ये कटिंग से इजीली ग्रो हो जाती है, लेकिन जो धूप है वो कम हो, इसको छाया में करें, और बारिश के सीज़न में ये बहुत जल्दी ग्रो होती है। दोस्तों ये एक मेरी चाइनीज़ बुगनविल है जो मैं बठिंडा से लेके आया था, और देखिए जब हम लेके आए थे तभी इसका साइज इतना था, लेकिन इसके बाद इसमें काफ़ी ब्रांचें निकली और ये काफ़ी बड़ी हो गई है। मैंने इसको वायर से बांध दिया है क्योंकि इस साइड देखिए मैंने जो रास्ता बनाया है आने जाने का उसके अंदर ये आ रही थी, तो इसलिए मैंने इसको बांध दिया है। मैं इसको as a mother plant grow कर रहा हूँ और इसकी कटिंग से हम और काफ़ी plant बनाएंगे।
तो देखिए काफ़ी बड़ा हो गया है और इसमें जो फ्लोरिंग है वो स्टार्ट हो गई है। ये देखिए चाइनीज बुगनविला में जो फ्लोरिंग है वो भी काफ़ी अच्छी आती है। दोस्तों ये एरोकेरिया है, ये हमारा गुड़ैल का ट्री है जो हमने एयर लेयरिंग से लास्ट ईयर तैयार किया था।
दोस्तों ये मेरा मुरैया का ट्री है। मुरैया का ट्री जो है अगर उसमें ओवर वाटरिंग कर दी जाती है तो उसका जो बार्क है ये ख़राब हो जाता है।
ये बहुत ही स्लो ग्रोथ कर रहा है ट्री। मैंने इसको अलग रखा हुआ है, पहले सभी प्लांटों के साथ अंदर मिक्स था तो इसमें जो फर्टिलाइज़र है वो नहीं डल पाता था। तो अब हम इस पर फर्टिलाइज़र डालेंगे और इसको अच्छे से ग्रो करेंगे। दोस्तों ये हमारा गुलाब है जो हमने कल रिपोर्ट किया था रिसेंटली वीडियो में। दोस्तों ये मेरा पीपल का ट्री है, अपने आप ग्रो हो गया था तो मैंने इसको शेप दे दी थोड़ी सी। ये मेरा फाइकस पांडा है, इसको मैं अभी ग्रो होने के लिए छोड़ रखा है। दोस्तों ये ड्रेसिन है ट्राई कलर का, इसमें 3 कलर है, थोड़ा सा पर्पल है, येलोनेस है और जो ग्रीन है वो है। काफ़ी खूबसूरत plant है। ये मेरा चांदनी का है, देखिए ये भी मैंने एयर लेयरिंग से ग्रो किया था। और इसकी जो रूट्स है दोस्तों 5 रूट्स होती है जैसे लेमन में होती है वैसे। और देखिए काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है और इसके अंदर भी जो फ्लावरिंग है वो स्टार्ट हो गई है। ये कुछ ग्राउंड में जो मलबेरी के ट्री मैंने आपको बताया था ये वो है। देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमने कैसे इसको शुरू किया है। पहले उस साइड इस साइड काफ़ी घास वगैरह थी, मैंने साफ़ कर दिया है। और इस साइडों में हमने जो पोट्स है वो रख दिए और एक इस साइडों में पोट्स रख दिए। बीच में हमने रास्ता बना दिया जैसे कि नर्सरियों में होते हैं सेम वैसे ही, ताकि वीडियो बनाने में ईजी हो और मैं आपको हर एक plant को दिखा सकूं। अभी दोस्तों मैं आपको और दिखाऊंगा। देखिए जो इस साइड मैंने जो प्लांट्स रखे हैं इनमें कुछ bonsai प्लांट्स जो है इनका मैंने बेड बना के रखे हुए हैं, ये भी अभी आपको दिखाऊंगा। उससे पहले हम इस साइड के जो प्लांट्स है वो और देख लेते हैं। ये देखिए ये मलबेरी का ट्री है जो हमने एयर लेयरिंग से ग्रो किया था और ये अच्छे से ग्रो कर रहा है। ये अनार का ट्री है, काफ़ी बड़ा हो गया है, ये हमने लास्ट ईयर लगाया था। इस ट्री को मैं बड़ा कर रहा हूँ और इसके साथ ही एक अनार का ट्री और है जिसको मैं bonsai के लिए ग्रो कर रहा था, वो दूसरा है। दोस्तों ये पॉपुलर का ट्री है, आपको याद होगा पॉपुलर का ट्री हमने लगाया था। और देखिए इसको मैं इस तरह से ग्रो कर रहा हूँ। इसकी जो थिकनेस है काफ़ी अच्छी है, नीचे से मोटी और ऊपर से पतली होती हुई जा रही है। मैं इसको बहुत जल्द एक अच्छे से पॉट में शिफ्ट करूँगा और इसको एक ऐसे पॉट में शिफ्ट करना होगा जो ऊंचाई पर रखा हो ताकि नीचे झुकाव लेके ग्रो करे। ये कैस्केड तो नहीं बनाऊंगा लेकिन इसको इस तरह से बनाएंगे जैसे ऊपर के से नीचे की तरफ झुका हुआ हो। और एरोकेरिया का plant है मेरा।
तो ये मेरा कैजुरिन है, आपको ध्यान होगा मैंने काफ़ी टाइम पहले एक कैजुरिना लगाया था। ये पहले पॉट में था, फिर पॉट से हमने इसको ग्राउंड में लगा दिया था। और देखिए ग्राउंड में लगाने के बाद मैंने इसकी सभी ब्रांचें निकाल के इस एक ब्रांच पे फोकस किया और देखिए अब इसकी जो ये एक ब्रांच है ये काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रही है। जब ये अच्छे से थिक हो जाएगी, यानी कि जब इसके अंदर ये थोड़ी सी मिल जाएगी, तब हम इसको पॉट में शिफ्ट कर देंगे।
दोस्तों ये मेरा अर्जुन का ट्री है जो काफ़ी बड़ा हो गया है। देखिए ये गूगल है तो ये गूगल वो है जो पहाड़ों में मिलती है। मैंने गूगल देखी थी, एक और गूगल देखी थी जो थोड़ी सी अलग है, लेकिन ये वो है जो पहाड़ों से मैं लेके आया था। कुछ प्लांट्स अभी भी अंदर की तरफ है जो मैं आपको अच्छे से नहीं दिखा सकता, जैसे कि हमारी जंगल जलेबी है, एक अर्जुन का ट्री ये सामने दिख रहा है आपको, काफ़ी बड़ा है। एक ये गुलमोहर है बड़ा, एक गुलमोहर वो है, एक गुलमोहर वहाँ पे है। दोस्तों जो उस साइड plant है वो plant मैं अभी आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि वहाँ पे अच्छे से दिखाई नहीं देगा। तो चलिए आज हम जो दूसरे प्लांट्स है वो देख लेते हैं। ये कुछ बुगनविला की कटिंग्स मैंने यहाँ पे लगा के रखी हुई है। दोस्तों देखिए एक स्टैंड जो मैंने बनाया था bonsai के लिए, ये मैंने यहाँ पे रख दिया है। पहले ये उस साइड था, इस साइड रखने से ये है कि यहाँ पे हम कुछ प्लांट्स लगा देंगे जो कि काफ़ी अच्छे लगेंगे दिखने में। ये हमारे युक्का है जो हमने यहाँ पे लगाया था। ये एस्पेरेगस फर्न है, स्प्रिंगली एस्पेरेगस फर्न। इसकी भी कुछ ब्रांचें ड्राई हो गई है। इसका कारण ये है कि ये भी वहाँ पे उन प्लांटों में रखा हुआ था जहाँ पे इसको शायद फंगस अटैक कर गई है। तो अभी मैं इस पर थोड़ा सा काम करूँगा और इसको हम सेव करेंगे। ये हमारा पोनीटेल है जो हमने ग्रो किया था इस पॉट के अंदर, और ये भी काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रहा है। आपको इसकी लीव्स दिख रही होगी जो नई लीव्स आई है, उसके बाद इतने अच्छे से ग्रो किया है। ये हमारा बुगनविला है। दोस्तों इस बुगनविला की जो शेप है मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही है, तो मैं इसको कट करूँगा। मैं इसकी ये ब्रांच है सिर्फ ये रखूँगा, ऊपर का हिस्सा कट कर दूंगा और इसको हम ग्रो करेंगे। उसके बाद दोस्तों देखिए ये नीचे जो आपको दिख रही है बुगनविला है जो काफ़ी टाइम पहले मैंने यहाँ पे लगाया था। अभी मैंने ये बेड बनाने से पहले ही यहाँ पे वायरिंग लगा के यहाँ पे एक बाउंड्री बना रखी थी जिसके नीचे दबे हुए थे, दिख नहीं रहे थे। तो एक बुगनविला ये है और एक बुगनविला ये है, एक बुगनविला दोस्तों ये है, ये भी काफ़ी मोटी है, मैंने को अभी यहीं पे ग्रो होने दूंगा। ये जो आपको दिख रहा है ये हमारा जो पीली कनेर है वो है। देखिए इस पर काफ़ी फ्लावर इसके नीचे गिर गए हैं और अभी भी इस पर फ्लावरिंग जो है यहाँ पे हो रही है, आप देख सकते हैं। एक पीली कनेर ये है, ये नीचे जो मैं बता रहा हूँ कांटे का जो हमने बाउंड्री बना रखी थी उसके नीचे दब गई थी, तो ये अच्छे से ग्रो नहीं कर पाया था क्योंकि इसको धूप अच्छे से नहीं मिल पा रही थी। तो मैं सोच रहा हूँ इसको हम एज ए bonsai ग्रो करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने कौन कौन सा एरिया साफ किया है। ये देखिए आपको दिख रहा होगा सामने का जो एरिया है ये मैंने साफ किया है, मैंने इनकी कूल बनाई है। आज मॉर्निंग में भी मैं एक बेड बना के गया हूँ यहाँ पे। देखिए जो ये बेड है ये मैंने आज बनाया है मॉर्निंग में, और जो वो बेड है वो मैंने कल बनाया था। आज मैंने ये थोड़ी सी खुदाई यहाँ पे की है। एक्चुअली में क्या है दोस्तों, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह की जो घास है यहाँ पे काफ़ी उग जाती है क्योंकि जो ज़मीन जब ज़्यादा फर्टिलाइज होती है तो वहाँ पे जो इस तरह की वीड्स है वो काफ़ी ग्रो कर जाती है। तो जैसे ही हम पानी देते हैं इस तरह की घास काफ़ी उग जाती है और इनको उखाड़ना बहुत ही मुश्किल होता है। इनमें कुछ घास ऐसी होती है जिनको दूब बोलते हैं। जो दूब होती है दोस्तों वो बहुत जल्दी ग्रो करती है और अच्छे से मिट्टी को जकड़ लेती है, जिसको उखाड़ना बहुत ही मुश्किल होता है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह की जो घास है बहुत ही सख्त होती है, इनको निकालने में काफ़ी टाइम लग जाता है। मेरे पास ये खुरपी है जिससे हेल्प से मैं इनको निकालता हूँ। पहले मैं इन घास को खोदूंगा और इस तरह की जब मिट्टी हो जाएगी फिर मैं इस फावड़े से इसको इस तरह से खोद लूँगा।
इतना गहरा मैं इनको खोद कर इस तरह से बेड तैयार करूँगा। आज मॉर्निंग में ये इतनी घास मैंने यहाँ से निकाली है, थोड़ी सी घास वो रखी, ये घास यहाँ से निकाली है, यानी कि इतना एरिया साफ़ हो जाएगा। तो इसको हम उस फावड़े से खोद कर इस तरह से बेड बना लेंगे, जैसे ये बेड आपको दिख रहे हैं। अब क्या करेंगे, जैसे नर्सरी में बेड होते हैं, हम जो plant हमारे इन बेड के अंदर रखेंगे ताकि वो ख़राब ना हो। यानी कि बेड के अंदर जब हम plant रख देंगे तो उसमें मैं वाटरिंग कर दिया करूँगा, तो उससे क्या है plant नीचे से अपनी जो नमी है वो लेता रहेगा। और उस पानी के अंदर मैं जो फर्टिलाइज़र है वो भी यूज़ क्या करूँगा ताकि उनकी प्लांटों की जो रूट्स है वो नीचे चली जाएगी ज़मीन में। और उस ज़मीन में जब हम फर्टिलाइज़ करेंगे मंथ में एक बार मैं उनको ऊपर से जो स्प्रे करके भी फर्टिलाइज़ क्या करूँगा। ये हमारा आपको दिख रहा है ये बकान कटरी है, ये वहाँ अंदर काफ़ी प्लांटों के अंदर रखा था। जब हम छाया के अंदर plant रखते हैं, ज़्यादा गहरी छाया हो और काफ़ी प्लांटों के बीच में रख देते हैं तो उनमें फंगस लगने का डर होता है या उन ब्रांच है वो सूखने लग जाती है, इसलिए मैं इन सबको अलग मैंने कर दिया है।